Hello everyone, how are you all? I hope आप सब हैप्पी और हेल्दी होंगे। तो इस चैनल पर मैं बात करती हूँ फर्टिलिटी ट्रीटमेंट, प्रेगनेंसी और अपने एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। और जितनी भी मैं बातें बताती हूँ वो सारी साइंटिफिकली प्रूवन होती हैं, एविडेंस बेस्ड होती हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, कोई भी प्रेगनेंसी हो, नेचुरल प्रेगनेंसी हो, iui हो या ivf हो, अल्टीमेटली आपको जो है एग और स्पर्म मिलते हैं, embryo बनता है और implantation होती है, यानी कि आपकी यूट्रस से, यानी कि बच्चेदानी से के अंदर आपका जो embryo बना है, भ्रूण बना है, वो जाके चिपकेगा, उसी को implantation कहते हैं। तो ये अलग-अलग होती है, कब होती है ये मैं आपको सारा बताती हूँ। देखिए, अगर आपकी नेचुरल प्रेगनेंसी है या फिर iui है तो आपका, आपकी जब ओव्यूलेशन होता है या फिर आपका iui हो, हो गया होता है, उसके एक हफ्ते के बाद implantation होती है। लेकिन ivf वालों के लिए बिल्कुल अलग है। ivf में हम क्या करते
हैं, ट्रांसफ़र है तो implantation में पाँच से सात दिन लग सकते हैं, और अगर आपका फाइव डे ट्रांसफ़र है तो आपका, अ, थ्री से फाइव डेज तक लग सकते हैं implantation में। तो यानी कि अगर आपका थ्री डे है तो आप पाँचवें दिन देखिए, चौथे या पाँचवें दिन से आप, अ, देखिए, स्टार्ट करिए देखना। और अगर आपका फाइव डे ट्रांसफ़र है तो आप तीसरे दिन से पाँचवें दिन तक चेक करिए implantation symptoms को।
तो अब बात करते हैं जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है सिम्टम्स। हमें कैसे पता लगेगा हमारी implantation हो गई है या नहीं। तो ये देखिए, अ, इसके अलग से जो है सिम्टम्स होते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। चाहे कोई भी प्रेगनेंसी हो, सिम्टम्स सबके सेम रहते हैं। तो जैसे ही मैंने आपको टाइम बता दिया है कब होती है, तो आपको उसी टाइम पे आपको चेक करना है कि आपको ये सिम्टम्स हैं या नहीं। तो सबसे पहला सिम्टम है आपका जो टेम्परेचर है बॉडी का, यानी कि आपका जो शरीर का तापमान है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। यानी कि आपका शरीर का तापमान अगर 37 है तो आपका 36 हो जाएगा। या आपको थर्मामीटर से मेजर करना होता है। आप जब सोकर उठते हैं सुबह तो सबसे पहले आप अपना थर्मामीटर से आप टेम्परेचर, अ, चेक कर सकते हैं। ऐप्स भी होती हैं फ़ोन में, आप उससे भी टेम्परेचर चेक कर सकते हैं। तो आपका, अ, जो होता है टेम्परेचर वो सडनली एकदम से कम हो जाता है, थोड़ी, अ, थोड़ा सा कम होता है, ज़्यादा नहीं। जैसे अगर 37 है तो 35 या 36 हो जाता है। तो ये एक सिम्टम होता है, अ, ये हार्मोन चेंज की वजह से होता है, अ, जब हमारे implantation होती है। तो, अ, ये एक, एक तो ये सिम्टम होगा कि आपका जो है टेम्परेचर कम हो जाएगा। दूसरा है क्रैम्पिंग। अ, देखिए, implantation के टाइम वैसे तो क्रैम्पिंग फील नहीं होती, किसी किसी को फील होती भी है, तो ये भी एक सिम्टम माना जाएगा। तो आपको या तो लेफ्ट साइड में या फिर राइट साइड में, अ, पेट के निचले हिस्से पर हल्की सी आपको क्रैम्पिंग लगेगी। किसी किसी को बहुत ज़्यादा भी हो सकती है कि वो पैर तक सीधी चलती है, अ, क्रैम्पिंग, और ये कुछ 2 या 3 दिन के बाद ठीक हो जाती है, या एक या दिन, 2 दिन के बाद ये ठीक हो जाती है। तो ये भी एक सिम्टम होता है, पर ये ज़्यादातर केसेस में, अ, नहीं होता है, और कुछ लेडीज़ में ये सिम्टम होता है। अब हम बात करते हैं तीसरे सिम्टम की।
जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है implantation bleeding, यानी कि आपको थोड़ी सी स्पॉटिंग फील हो सकती है उस टाइम पे जो मैंने implantation का आपको टाइम बताया है। और ये स्पॉटिंग जो होती है एक या दो ड्रॉप्स ही होती हैं, कुछ ज़्यादा नहीं होती है और ये सिर्फ एक ही दिन रहती है आपको। ऐसा नहीं कि आपको ब्लीडिंग की तरह, पीरियड्स की तरह ब्लीडिंग होगी, ऐसा नहीं, आपको एक या दो ड्रॉप आपको पेंटी, पेंटी लाइनर पर दिख सकते हैं। तो ये implantation स्पॉटिंग होती है, अगेन ये हर एक में नहीं होती है और ये कुछ लेडीज़ में इसको देख सकते हैं। तो देखिए जैसे ही आपकी implantation होती है, बीटा एचसीजी और जो हमारे प्रोजेस्टेरोन है वो अपना काम करना शुरू कर देते हैं, तो उसकी वजह से मूड स्विंग्स होने लगते हैं, यानी कि आपको फीलिंग अलग सी आने लगती है। मूड स्विंग्स का मतलब आपको कभी रोना आता है, कभी गुस्सा आने लगता है, कभी आपको मन नहीं लगता घर पे। तो इस तरीके के कुछ चेंजेस होते हैं, हमारी बॉडी में बदलाव होते हैं, वो हम फील नहीं कर पाते, हम उनको देख नहीं पाते। लेकिन अगर आप उसको ध्यान से अगर आप अपने बॉडी को ऑब्जर्व करेंगे तो आपको पता लगेगा कि आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं। तो इस तरीके से आप जान सकते हैं कि आपका जो मूड स्विंग होना जो है ये भी एक implantation का सिम्टम है। अब अगली बात करते हैं, तो देखिए मैंने पहले भी बताया है कि आपको कुछ स्ट्रेंज स्मेल आ सकती है या फिर कोई स्मेल जो है वो अच्छी लग सकती है या बुरी लग सकती है जो आपको नॉर्मल लगती थी पहले, या फिर आपको भूख कम या ज़्यादा लगने लगती है। दोनों ही कंडीशन मैंने पहले भी बताया है। ये भी एक सिम्टम होता है implantation का कि या तो भूख बहुत लगने लगती है या बहुत कम लगने लगती है। तो किसी एक चीज़ की तरफ आपको कुछ अच्छा लगने लगता है, जैसे मीठा खाने का मन करने लगता है, अच्छा लगता है, ये सब हार्मोन चेंज की वजह से होता है। तो जैसे ही आपकी implantation होती है, आपको अगर ये सिम्टम दिखते हैं तो आप समझ जाइए कि आपकी implantation हो।